श्रावण मास में संपन्न करें शिव कुबेर साधना। यदि आपके घर में क्लेश, दाम्पत्य जीवन में कटुता, तनाव, परेशानियां, साथ ही व्यावसायिक जीवन में उतार चढ़ाव के साथ साथ व्यापार में हानि या फिर तंत्र बाधा के जैसी समस्याओं से गुजर रहे हैं तो आपके पास है स्वर्णिम अवसर। इस विशेष मास में आप परम पूज्य गुरुदेव सुरेश श्रीमाली जी द्वारा विशेष रूप से मंत्र सिद्ध शिव कुबेर साधना द्वारा आप अपनी सभी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। साधना पूजन पैकेट में आप पाएंगे शिव कुबेर यंत्र, शिव कुबेर कलश, शिव तांत्रोक्त गुटिका, शिव रूपेण मणिया, शिव रूपेण माला व अष्टगंध। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें zero two nine one five one nine double zero double zero, nine eight two nine zero two double six two five, nine three one four seven two eight one six five.
जन्म कुंडली विश्लेषण। आमतौर पर मैं इस कार्यक्रम में जब तक इंसान स्वयं नहीं चाहे तब तक उसके शहर का और उस स्वयं व्यक्ति का नाम नहीं लेता हूं, लेकिन अगर कोई चाहे तो हम जरूर बोलते हैं। आज मैं जिनकी कुंडली का विश्लेषण कर रहा हूं वो सूरत शहर जो गुजरात में है, वहां के रहने वाले मिस्टर आनंद की कुंडली का विश्लेषण करूंगा। ये युवक जो कि 36 साल और तकरीबन 9 माह के हैं, उनकी कुंडली का विश्लेषण करने जा रहा हूं। ये अपनी शराब की बुरी आदत के चलते अपने और अपने परिवार के भविष्य को अंधकार में धकेल चुके हैं। ये बचपन से ही उद्दंडी यानी गुस्सा, जिद्दीपन, अपनी टांग आगे रखना कि मैं ही समझदार हूं, बाकी सब बेवकूफ है, और अपने माता-पिता को कहना, माता-पिता का कहना नहीं मानना। शायद इसीलिए कहते हैं कि पूत के पैर पालने में ही दिखने लग जाते हैं और कपूत के लक्षण भी इनकी इन हरकतों के कारण पहले ये कुसंगति यानी बैड कंपनी में पड़े और फिर कुसंगति रूपी बर्बादी के समुद्र में से ये शराब रूपी बुरी लत को लेकर बाहर निकले। यानी कि जिसके कारण इनकी पत्नी, इनके छोटे बच्चे और इनको स्वयं को छोड़कर अपने मां-बाप के घर चली गई। शादीशुदा व्यक्ति है, एक बेटा है, तो ये अब रहते किसके पास है? अपने माता-पिता, अपने बेटे के साथ ही रहते हैं और पत्नी इनको छोड़ के चली गई और फिर इनका तलाक भी हो गया। अब हाल यह है कि इनके बेटे को मां का प्यार नहीं मिल पा रहा है और इनके माता-पिता इसकी शराब की लत से बहुत परेशान हैं। किसी सोशल इवेंट में, सामाजिक पारिवारिक काम में तो जा नहीं सकते हैं, बात करते ही मुंह में से बदबू आने लग जाती है। सुबह से लेकर रात तक यही कार्यक्रम चलता है। जैसे ही होश में आते हैं शराब का प्याला जाना चाहिए ताकि फिर बेहोश हो जाएं।
दर्शकों, हर मां बाप यह आशा करते हैं कि उनका बेटा बड़ा होकर उनका नाम रोशन करे और उनका सहारा बने, और सहारा भी भले ही ना बने, परंतु माता पिता को खून के आंसू तो कम से कम नहीं रुलाए। कई बार रिहैबिलिटेशन सेंटर, साधारण भाषा में कहूं तो नशा मुक्त, नशा मुक्ति केंद्र में जाकर शराब छोड़ देते हैं और बाहर आने पर कुछ समय के बाद वापस वही रंगरेलियां शुरू हो जाती हैं। और इस वक्त जब मैं इनकी कुंडली का विश्लेषण कर रहा हूं तो ये इस वक्त नशा मुक्ति केंद्र में ही हैं। इनके माता पिता इनकी दूसरी शादी को लेकर भी चिंतित हैं। तो चलिए आइए नजर डालते हैं इनकी कुंडली पर और देखते हैं कि आखिर किन कारणों की वजह से, किन ग्रहों की वजह से कुसंगति में पड़े, बैड कंपनी में गए, फिर शराब की लत के आदी हो गए और वापस शादी होगी या नहीं और संतान से सुख है या नहीं, यही सब कुछ देखेंगे इस आनंद महाराज की कुंडली में। तो इस वक्त ये छह नंबर की कुंडली आपको दिखाई दे रही है। देखिए लगन में ही सूर्य राहु विराजमान है, इसे हम कन्या लगन की कुंडली कहते हैं। लग्नेश बुध बुद्धि का अधिपति है, आपके intelligence, skill, quality, ability, views, ideas का लॉर्ड है। ये बुध ट्वेल्थ हाउस में चले गए हैं, सिंह राशि में गए, मित्र के घर में प्लस पॉइंट है, पर शनि के साथ विराजमान है। लग्नेश का बारहवें घर में जाना कतई अच्छा नहीं माना जाता है। नाश हानि भाव में विराजमान होकर लग्नेश का भग्नेश हो जाना इंसान को जीवन में अत्यधिक कष्ट देता है। वहीं बुध व्यक्ति की बुद्धि और ज्ञान का कारक ग्रह भी है, जो कि स्वयं शत्रु राशिस्थ और धीमी गति के ग्रह शनि के साथ विराजमान होकर बुध यहां पर 24.10 डिग्री के शुक्र के नक्षत्र में है। यहां सूर्य बुध का परिवर्तन राजयोग भी है। देखिए छह नंबर के लॉर्ड बुध बनते हैं, वो पांच नंबर सिंह राशि में, सिंह राशि के लॉर्ड सूर्य यानी पांच नंबर के लॉर्ड सूर्य बुध के घर में, आप मेरे घर में और मैं आपके घर में। तो इस परिवर्तन योग का शुभ परिणाम जरूर मिलेगा। तथा शुक्र इंसान को ऐशो आराम देते हैं, तो भाई ऐशो आराम तो माता पिता ने दे ही रखे हैं। कुछ बोले तो ये गुस्सा करता है, और कार, घर, सुख सुविधाएं बहुत है। और अगर कुंडली में शुक्र पाप पीड़ित हो तो बुरी संगत में भी फंसा देते हैं। मैं इनको जानता भी हूं और इनके जो खुद के जीजाजी हैं वो एक बड़े अच्छे बिल्डिंग का काम करते हैं, लैंड डेवलपर हैं और बहुत अच्छा प्रॉपर्टीज का बिजनेस करते हैं। इतना बढ़िया जीजाजी जो चाहते हैं अपनी साले, साले की तरक्की हो, लेकिन शराब का जो खुमार है वो उतरे तब तो सारे काम हो सकते हैं। अगले पॉइंट की तरफ ले जाना चाहूंगा। देखिए द्वितीय भाव में शुक्र मंगल एक साथ विराजमान है। जहां पर सेकंड हाउस है, देखिए जहां सात नंबर लिखे हुए वो कुंडली का धन भाव होता है, वहां शुक्र और मंगल, शुक्र यहां पर स्वग्रही भी बनते हैं, जिससे यह व्यक्ति शौक, मौज एवं मनोरंजन के साथ साथ ईट एंड ड्रिंक, खाना और पीना के सिद्धांत को अपना रहे हैं। शराब पीना, दिन भर सोना और रात को जागना, इंटरनेट पर जुआ खेलना और जब भी नींद खुले तो शराब का प्याला, ये सब इनके रूटीन है। ऐसे हजारों लोग हैं हिंदुस्तान के अंदर, हिंदुस्तान से बाहर, जो कि इन बुरी लत के शिकार है। आजकल का हमारा युवा वर्ग अगर हिंदुस्तान में अगर कहीं देखें तो पंजाब सबसे ज्यादा ड्रग्स के जाल में फंस चुका है। युवक, ज्यादातर युवक पंजाब के बर्बाद हो चुके हैं और बर्बादी की कगार पर हैं, क्योंकि नशा बड़ी आसानी से मिल सकता है। यूं तो कहते हैं कि भाई हमारे यहां पर नशा नहीं मिलता, लेकिन नशा अगर चाहिए तो हर जगह मौजूद है। गुजरात के अंदर शराब नहीं मिलती है, लेकिन जिसको पीनी है उसको जरूर मिल जाएगी। इसके बारे में आगे और खुलासा करेंगे। दूसरे पॉइंट की तरफ ले जाना चाहूंगा। लग्न में द्वादशेश और नीचारोही सूर्य राहु का ग्रहण दोष ने जीवन पर ग्रहण बना दिया है। यहां पर लगन में सूर्य राहु का ग्रहण दोष है। सूर्य आत्मा के कारक ग्रह होकर राहु के साथ युति होने से इंसान को बुरी आदतों को छोड़ने की शक्ति ही नहीं देते हैं। जो तरक्की करता है उसे उगता हुआ सूरज कहते हैं। सूरज हमें ताकत देता है, एनर्जी देता है, लाइट देता है। वो खुद ही ग्रहण दोष में कहां से लाइट और एनर्जी देंगे आपको? इतनी will power नहीं होती है कि अच्छा और बुरा में भेद जान सके। सेवंथ हाउस में विराजमान केतु, ये देखिए बारह नंबर में केतु विराजमान है। इस केतु की सातवीं दृष्टि बारह से छह की तरफ एक एरो जा रहा है, यानी ये दृष्टि लगन स्थान पर बन रही है, जिससे इंसान हठ योग अपनाता है, अपनी टांग आगे रखना, क्रोधी होता है, उद्दंडता यानी अपनी टांग आगे रखना, अपनी सोच को ही लोगों पर थोपना करने में माहिर होता है। माता पिता क्या, वह व्यक्ति किसी की भी आज्ञा का पालन नहीं करता है। जो मन में आए तो वही बात पूरी जो दुनिया है, जो दुनियादारी है, इनके आगे नहीं टिकती है, क्योंकि लोग अपने अपने स्वाभिमान में जीते हैं। हम रहे मस्ती में और आग लगे बस्ती में, यह सिद्धांत अपना कर चलते हैं। यहां देखिए लग्न ही पाप कर्तरी दोष में है। देखिए लग्न के दोनों तरफ पापी ग्रह विराजमान है, आगे की तरफ मंगल, पीछे की तरफ शनि, और वो दोनों आपस में दुश्मन है। लग्न के दोनों तरफ पाप ग्रह विराजमान है, जिससे जीवन उद्देश्य के बिना जीना पड़ता है इंसान को। कोई ऑब्जेक्ट नहीं इस इंसान का, ना तो ये ऑब्जेक्ट है तो मुझे अपनी शादी करनी है, ना मुझे अपने बच्चे की तरक्की करानी, ना खुद की हेल्थ अच्छी करनी है, ना माता पिता का सहारा बनना है। कोई ऑब्जेक्ट नहीं, कोई उद्देश्य नहीं है जीवन का। लेकिन लग्न में राहु वाले व्यक्ति इंटेलिजेंट, शार्प एंड ब्रिलियंट होते हैं। यह आदमी बोलता बड़ा अच्छा है और ये बहुत इंटेलिजेंट लड़का है, और इस इंटेलिजेंस की वजह से ये कहां से कहां पहुंच सकता है। सिर्फ थोड़ा सा इंतजार करना है। इतनी शराब पीने का शौक है तो कम से कम दिन भर मत पियो, शाम को ही पी लो, ताकि आपको अच्छी नींद आ जाए और आप शांति से सो जाएं। सुबह उठने से शाम तक करेंगे तो बर्बादी की ओर जाएंगे। तीसरा पॉइंट, सेवंथ हाउस पत्नी और गृहस्थ सुखों का होता है, और यहां केतु और उस पर ग्रहण दोष की दृष्टि ही डाइवोर्स के लायक बना चुकी है। बारह में केतु, खेत छुड़ावे खेत, पत्नी खे, एक खेत छोड़कर दूसरी खेत में जा चुकी है, उस पर ग्रहण दोष की दृष्टि।
और वैसे भी कोई भी पत्नी ये कब तक सहन करेगी पति इस प्रकार की हरकतें करे। यहां सप्तमेश देवगुरु बृहस्पति लाभ भाव में, देखिए बारह नंबर के लॉर्ड बृहस्पति चार, चार नंबर विराजमान है, उच्च राशि, और चंद्रमा से चार दस का संबंध होने से चंद्रमा कहां पर विराजमान है? एक नंबर में, बृहस्पति चार नंबर में, चार दस का संबंध गज केसरी योग शुभ है, लेकिन गुरु नौ पॉइंट छह डिग्री के शनि के नक्षत्र में है और स्वयं शनि ट्वेल्थ हाउस में अपने प्रबल शत्रु सूर्य की राशि में विराजमान होकर अपनी तीसरी दृष्टि से देखिए पांच से सात की तरफ एक एरो जा रहा है, वो शुक्र को देखते हैं। शुक्र पहले ही मंगल के साथ पाप पीड़ित है, जिससे दो विवाह का कारण बनता है। अगर पहली शादी से पहले ये घट विवाह, खेजड़ी विवाह, कुंभ विवाह, विष्णु विवाह, अर्क विवाह, कोई भी विवाह करवा लेते <clears throat> तो ये नौबत नहीं आती। लेकिन द्विभार्या योग है, इन्हीं ग्रह स्थिति के कारण तलाक हो गया। गृहस्थ कारक शुक्र 17.4 डिग्री के मीन नवमांश में उच्च के हैं, यानी स्वग्रह होकर उच्चत्व का फल देंगे। 9 सितंबर 2016 की मंगल की दशा में शुक्र का अंतर द्वितीय विवाह अवश्य संपन्न कराएँगे। तो आज की मेरी बातचीत का निष्कर्ष क्या निकलता है? वैसे तो गुजरात में आम आदमी के लिए शराब नहीं मिलती है, लेकिन यह भी सत्य है कि अगर आपको शराब चाहिए तो मिल भी जाती है। आप जानते हैं कैसे। आगामी 14 जुलाई 2015 से इसी जो जा चुका है, यहां से 11 अगस्त 2016 तक देवगुरु बृहस्पति का गोचर भ्रमण सिंह राशि में रहेगा। यह बृहस्पति जन्म राशि से पंचम स्थान में गोचर वशात भ्रमणशील होने से इस दौरान पूर्ण, पूर्ण मनोयोग से शराब छोड़ने की प्रबल इच्छा रखने पर सफलता प्राप्ति होगी। इसे गुरु दीक्षा दिलवाइए ताकि इसके मन में भाव व्याप्त हो सके शराब छोड़ने का। और द्वितीय विवाह हेतु यह समय उचित प्रस्तावों की प्राप्ति हेतु सहायक रहेगा और इसे सूरत कभी भी सूट नहीं करेगा, तो हो सके तो इसे मुंबई भेज दें, ज्यादा बेहतर रहेगा। कुछ उपाय बताने जा रहा हूं जिनका सहारा लेकर आप काफी हद तक समस्याओं को कम कर सकते हैं, खत्म कर सकते हैं। ग्रहण दोष निवारक हेतु त्र्यंबकेश्वर नासिक में विधिवत पूजन संपन्न करवाएं। त्रिकाल सिद्धि साधना ये स्वयं करें ताकि शरीर में से नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो सके। ओम शुम शुक्राय नमः, इन मंत्रों के 16,000 जाप विशेष रूप से करिए। तो यह था इस बालक की जन्म कुंडली का विश्लेषण। विशेष सूचना, आप जितने भी देश और विदेश में मेरे शिष्य हैं, 31 जुलाई 2015 को आप सभी सुबह 8 बजे से लेकर रात्रि 8 बजे तक मैं आपके लिए जोधपुर कार्यालय में zero two nine one five one nine double zero double zero इस टेलीफोन नंबर पर मौजूद रहूंगा। आप अपने ज्योतिष, आध्यात्म, वास्तु किसी भी प्रकार की जानकारी मुझसे ले सकते हैं, समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। टेलीफोन कॉल्स तो बहुत आएंगे, जितने मेरी सी सामर्थ्य, सामर्थ्य है कोशिश करेंगे कि ज्यादा से ज्यादा टेलीफोन कॉल्स को लिया जा सके। तो आप सभी मुझे कॉल करिए। गुरु और शिष्य की परंपरा को हम एक पल और आगे बढ़ाते हैं।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें zero two nine one five one nine double zero double zero.
जन्म कुंडली विश्लेषण। आज मैं बात करूंगा 5 साल और 3 माह के बच्चे के बारे में।
माता पिता गरीब हो या अमीर, पढ़े लिखे हो या अनपढ़ हो, लेकिन बात जब बच्चों की आती है तो संतान के प्रति प्रेम और प्रेम से आगे चिंता भी थोड़ी बहुत स्वाभाविक है। बच्चा चाहे छोटा हो या बड़ा, माता पिता के लिए वो हमेशा स्पेशल ही रहता है। उनकी फीलिंग भी संतान के प्रति ताउम्र वैसी ही रहती है। मुझे इन्हीं सब मिली जुली फीलिंग के साथ एक माता पिता ने संपर्क किया है। ये बच्चा एक स्पेशल क्वालिटी का बच्चा है। इसे आप कोई भी वर्ड बताइए, सेंटेंस बताइए, ये आपको एक सेकंड में उसकी स्पेलिंग भी बता देगा और कोई भी सेंटेंस बताइए ये उसे उल्टा बोल के बता सकता है। अब इनका प्रश्न ये है कि श्रीमाली जी, इस उल्टे बताने की वजह से तो जीवन चल नहीं सकता है, जीवन में वाकई में कुछ सीधा तो हमें करना ही पड़ेगा। अब इनके पुत्र की पढ़ाई, शिक्षा तथा करियर कैसा रहेगा, किस क्षेत्र में इस बच्चे की एजुकेशन होगी तथा कहां तक यह बच्चा पढ़ाई कर सकता है, क्या भविष्य में कोई चिंता का विषय है, यदि है तो उसके हमें उपाय बताइए। आप अपने कार्यक्रम में हमेशा बताते हैं कि बच्चों की कुंडली बचपन में ही दिखा देनी चाहिए ताकि कोई उपाय हो तो बचपन में ही किए जा सकते हैं। तो आइए जन्म कुंडली पर निगाह डालते हैं और देखते हैं कि क्या है इनके ग्रहों का खेल, क्या बनेगा ये बच्चा और क्या इसके माता-पिता को इसके लिए करना चाहिए। ये जन्म कुंडली इस वक्त आपके सामने है जो दो नंबर से शुरू होती है, जिसे हम वृषभ लगन की कुंडली कहते हैं। वृषभ का मतलब है बैल। बैल का काम है खेत में मेहनत करना। उस मेहनत करने से फसल निकलती है और फसल को किसान काटकर बेच देता है। बेचने के बाद अगर प्रॉफिट बच गया तो किसान अपने लिए मकान बनाएंगे, गाड़ी लेंगे, सुख सुविधाएं जुटाएंगे, अपने बच्चों की अच्छी शिक्षा दीक्षा और तालीम का ध्यान रखेंगे, ना कि बैल के लिए बढ़िया कमरा बनाएंगे, बैल के कमरे में एसी लगाया जाएगा, बैल के लिए टीवी लगाया जाएगा, बैल को किसी दूसरे शहर में घुमा के लाएंगे और भी बैलों से मिलवाएंगे। ऐसा कभी आपने सुना नहीं होगा। यानी वृषभ लगन वाले लोग जो है वो थोड़े सा उनको मेहनत ज्यादा करनी होती है, रिजल्ट उनको कम मिलता है। अब यहां पर लग्नेश बनते हैं शुक्र, वो लाभ भाव में विराजमान होकर उच्च राशि के हैं। देखिए शुक्र बारह नंबर विराजमान है, जहां सूर्य बुध और शुक्र तीनों विराजमान है। यह लग्नेश उच्च राशि के बहुत जबरदस्त राजयोग होता है। शिक्षा के अधिपति बुध, जहां पर छह नंबर लिखे हुए हैं, वो एजुकेशन हाउस होता है, लेकिन नीच राशि के होने से थोड़े से कमजोर हो गए। जहां पर बारह नंबर लिखे हुए वहां पर नीच राशि के बुध हैं, बुध बुद्धि का अधिपति है, परंतु शुक्र के साथ लक्ष्मी नारायण योग बना रहे हैं। लक्ष्मी नारायण के साथ ही रहेगी। लक्ष्मी योग हो तो कोई बहुत बड़ा योग नहीं है, लेकिन लक्ष्मी नारायण योग हो तो बचपन से लेकर आखिरी समय तक रुपए पैसे की कमी नहीं रहती है।
दुर्योग हो तो खर्चे आगे से आगे तैयार रहेंगे, पर कमी नहीं रहेगी। साथ ही सूर्य बुध की युति भी यहां पर बन रही है, जो बुध आदित्य योग गठित किए होने से banking, finance, accounting, business management, consultancy, law, service providing company, ये ऐसा कोई भी काम ये कर सकते हैं और उच्च शिक्षा दिलाते हैं। मैनेजमेंट की पढ़ाई ये जरूर कर सकते हैं, होटल मैनेजमेंट भी कर सकते हैं, फूड एंड बेवरेजेस का कोई काम कर सकते हैं। ये बच्चा कर्मनिष्ठ बनेगा, मेहनती बनेगा और हाईली क्वालिफाइड बनेगा, क्योंकि उच्च के शुक्र की और उच्चारोही सूर्य की दृष्टि भी यहां पर जाती है संतान भाव की तरफ, शिक्षा भाव की तरफ। वहीं शिक्षा के अतिरिक्त कोई जरूरी नहीं कि जो बच्चा पढ़ाई नहीं करता वो कुछ नहीं करता है। मैं तो मानता ही नहीं इस बात को। अनपढ़ गंवार बच्चा भी इतनी तरक्की करता है कि आपको उससे मिलने के लिए अपॉइंटमेंट लेना पड़ता है। और इतने पढ़े लिखे लोग बता दो जिनको नौकरी भी नहीं है। अब यहां पर पढ़ाई के अलावा संगीत, जो कि हमारे मन को खुश खुशनुमा बना देता है, और कला के क्षेत्र में भी इसकी रुचि रहेगी। परंतु बुध और शुक्र दोनों सूर्य के साथ सूर्य की डिग्री से आगे चले जाने की वजह से अस्त हो चुके हैं। बढ़ते हमारे दूसरे पॉइंट की तरफ। पंचम भाव जहां छह नंबर लिखा हुआ है वो शिक्षा बुद्धि का होता है, और वहां पर भाग्येश और कर्मेश वृषभ लगन के लिए योग कारक शनि विराजमान है। भाग्येश मतलब दस नंबर, कर्मेश मतलब ग्यारह नंबर। मकर और कुंभ राशि दोनों के लॉर्ड बनते हैं शनि, वो कन्या राशि में विराजमान है। एक त्रिकोण दूसरे केंद्र का अधिपति होकर त्रिकोण भाव में उच्चारोही बड़ा सुंदर राजयोग बनता है। लेकिन कॉमन सेंस के अष्टम भाव में राहु विराजमान है, जो खराब हो गया। अब हर किसी को मुकम्मल जहां नहीं मिलता है। जहां पर नौ नंबर लिखे हुए वहां पर नीच राशि के राहु विराजमान है, और राहु का पंचम दृष्टि संबंध मन मस्तिष्क के कारक चंद्रमा से है। नौ से एक की तरफ एक एरो है, चंद्रमा को डैमेज कर दिया, जिससे बच्चा हाईली हाइपर एक्टिव होता है, एक जगह बैठ नहीं सकता है। आपके घर में भी ऐसे कोई बच्चे हो सकते हैं, माता पिता बड़े दुखी होते हैं कि ये दस मिनट से ज्यादा ये बैठ ही नहीं सकता है, ऐसा क्या भगवान ने सॉफ्टवेयर लगाकर भेजा है, तो बड़े दुखी होते हैं और मन मस्तिष्क पर कंट्रोल नहीं रहता है इस योग की वजह से। अतः अगर आप इसे किसी स्पोर्ट्स या एंटरटेनमेंट की शिक्षा दिलाते हैं तो बेहतर रहेगा। इसकी ताकत, इसकी हाइपर एक्टिवनेस को ही हम अपना हथियार बनाकर आगे बढ़ेंगे और लोगों के लिए मिसाल बन जाएंगे। अब राहु की सातवीं दृष्टि द्वितीय भाव में है और नौवीं दृष्टि चतुर्थ भाव में है। देखिए नौ से तीन और नौ से पांच की तरफ भी एक एरो है। अब इस कारण शिक्षा में एकाग्रता का अभाव, परीक्षा के समय स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव की समस्या, मन के अनुकूल परीक्षा परिणामों की प्राप्ति नहीं होने जैसी समस्या बारह वर्ष की आयु तक रहेगी। लेकिन इस दोष का फायदा उठाया जा सकता है इसे स्पोर्ट्स में डालकर। कम से कम दिन में तीन से चार घंटे इसको स्पोर्ट्स में तरह तरह के सारे स्पोर्ट्स इसे खिलाइए। Tennis, squash, badminton, swimming, chess, कोई भी और संगीत वगैरह सबके फील्ड में इसको डालिए। वीकेंड में ज्यादा आप इस पर कॉन्सेंट्रेट करिए। दो तीन साल के बाद आपको लगेगा कि बच्चा पर्टिकुलर किसी एक स्पोर्ट्स में बहुत अच्छा कर रहा है, तो फिर उसका करियर उस पर बन सकता है। इससे राजयोग है इसकी कुंडली में।
तीसरा पॉइंट, लाभेश बृहस्पति, जहां पर 12 नंबर लिखे हुए वो कुंडली का प्रॉफिट हाउस होता है। वो बृहस्पति दशम भाव में विराजमान होकर, देखिए बृहस्पति केंद्र में आ गए हैं 11 नंबर में, वह विराजमान होकर अपनी पांचवी दृष्टि से धन भाव को 11 से 3 की तरफ ग्यारह है, सातवीं दृष्टि से फोर्थ हाउस मतलब धन भाव पर देखेंगे तो धन की तकलीफ इस जन्म में नहीं रहेगी। और 11 से 5 की तरफ ग्यारह है, जो गाड़ी, मकान, सुख सुविधाएं, कंफर्टेबल जिंदगी, मां का आशीर्वाद हमेशा मिलेगा। और नवमी दृष्टि छठे भाव में होने से देखिए 11 से 7 की तरफ ग्यारह है, 7 की तरफ ग्यारह है, यानी रोग नहीं रहेगा। कई बार स्पोर्ट्समैन के चोटें बहुत लगती है, बहुत सारे ऑपरेशन होते हैं, तो वाकई में बहुत नाम करने वाला बच्चा ही बनेगा। अब देखिए चंद्र मंगल का परिवर्तन राजयोग की वजह से लगभग पूरी दुनिया घूमने का योग है और खूब नाम और शोहरत ये बच्चा कमाएगा। चंद्रमा 1 नंबर में और मंगल 4 नंबर में। यहां पर देखिए परिवर्तन राजयोग, ट्वेल्थ हाउस और पराक्रम, ट्वेल्थ हाउस विदेश यात्राओं का है और मंगल थर्ड हाउस में बहुत ताकतवर बनाता है और नीच राशि का तो और ताकतवर बनाता है। हाइपर एक्टिवनेस कोई आसान काम है? आप करके बताइए, उछल कूद करके बताइए, दिन में 2 घंटे में आप थक जाएंगे, पर आपका बच्चा कैसे करता है? क्योंकि उसके अंदर ताकत है। इस ताकत का हमें फायदा उठाना है। आगे बढ़ते हैं। 4 अक्टूबर दो हज़ार, माफ करेगा, अक्टूबर 14 और 2033 तक शुक्र की दशा रहेगी, जो कि श्रेष्ठ दशा है। और बाद में 23 साल सूर्य, चंद्रमा और मंगल की दशा जीवन की बहुत ऊंचाई तक लेकर जाएगी। मुझे तो लगता है कि ढंग से मेहनत करेंगे तो आपके बच्चे से मिलने के लिए आपको अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। मेरे परिवार में ऐसा बच्चा होता तो मैं पढ़ाई को सेकेंडरी रखता और स्पोर्ट्स को फर्स्ट रखता। आप लोग अपने जीवन में जब भी थकते हैं, परेशान होते हैं, आप स्पोर्ट्स देखते हैं, आपको खुशी होती है, आप कोई पिक्चर देखते हैं, कोई सीरियल देखते हैं, एंटरटेनमेंट का कोई काम करते हैं। अब उन सब के लोगों ने अपने बच्चों को घर पे ही बिठा दिया होता है, इंजीनियर डॉक्टर बनाते हैं, तो आप एंटरटेनमेंट कहां से देखते हैं? आप इंजीनियरिंग और मेडिकल के कोई चैनल देखते हैं क्या? नहीं देखते हैं। तो अपने बच्चों को मत रोकिए, उनको अपनी जिंदगी अपने हिसाब से जीने दीजिए, बस थोड़ा सा उन पर ध्यान रखिए। निष्कर्ष क्या निकलता है? मैं तो ये चाहता हूं कि आप पढ़ाई को सेकेंडरी और स्पोर्ट्स को और एंटरटेनमेंट को फर्स्ट प्रेफरेंस देना चाहिए। और धीरे धीरे जैसा मैंने बताया कि पहले स्पोर्ट्स और सारे काम करवाइए, दो ढाई साल के बाद जब आपको लगेगा कि ये बच्चा पर्टिकुलर किसी काम में अच्छा कर रहा है तो उसी में आगे बढ़िए। कुछ उपाय बताने जा रहा हूं, जिन उपायों का सहारा लेकर आप अपने बच्चे को बहुत अच्छी जिंदगी दे सकते हैं। एक तो सदैव इसे गणेश जी का आराधना करवाइए, गणेश भक्त बनाइए। श्री गणेश आराधना, उसमें श्री गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ कर सकता है। हर रोज बच्चा स्कूल जाए तो उससे बोलिए कि बच्चे गणेश जी की प्रतिमा के अगर थोड़ा सा दूर्वा यानी ग्रीन ग्रास और लाल पुष्प, घर में कोई गार्डन हो गमले में लगा दीजिए, उससे आप चढ़ा सकते हैं, बच्चे को बड़ा अच्छा लाभ मिलेगा। बुधवार का हो सके तो एक टाइम खाना खिलाएं या फिर माँ इनके लिए कर ले। और जैसा कि मैंने बताया कि गणेश जी के 108 बार पाठ अवश्य करें और ओम गंग गणपते नमः का एक माला अवश्य 108 बार करना चाहिए। दूसरा उपाय, ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनिश्चराय नमः मंत्र के 23,000 जाप अवश्य करें।
हो सके तो कलयुग के अनुसार तीन गुना ज्यादा जाप करने चाहिए, उनसी तरह जाप करें तो और भी अच्छा रहेगा। सिद्ध बीसा यंत्र में त्रिशक्ति कवच गले में आप धारण करवा सकते हैं। वो भी आप नीलम पन्ना और अमेरिकन डायमंड जड़ित एक पेंडल गले में धारण करवाइए, उसके साथ सुरक्षा कवच लगाइए ताकि हाइपर एक्टिवनेस की वजह से कहीं चोट ना लग जाए। तो ये था इनकी जन्म कुंडली का विश्लेषण। यदि आप भी ऐसी किसी समस्याओं से ग्रसित हैं और आपको लगता है कि आगे ग्रसित नहीं रहना है तो जरूर संपर्क करिएगा। और भी कई प्रकार के फैसिलिटीज जोधपुर ADHYATMIK SADHNA SIDDHI KENDRA देता है, बस फोन करिए और जान लीजिए सारी समस्याओं का समाधान। तो आज के लिए बस इतना ही। मुझे अपनी वाणी को यही विराम देने के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार।
संसार रूपी सागर को कोई अपने आप तर नहीं सकता, चाहे ब्रह्मा जैसे सृष्टिकर्ता हो या फिर शिव जैसे संहार करता, फिर भी अपने मन की चाल से, अपनी मान्यताओं के जंगल से निकलने के लिए पगडंडी दिखाने वाले सदगुरु अवश्य चाहिए। यदि आप भी सदगुरु का आशीर्वाद एवं सानिध्य प्राप्त करना चाहते हैं तो है आपके पास स्वर्णिम अवसर गुरु पूर्णिमा का। आगामी 31 जुलाई 2015 को गुरु पूर्णिमा के विशेष अवसर पर आप भी परम पूज्य गुरुदेव सुरेश श्रीमाली जी के शिष्य बन उनसे गुरु दीक्षा प्राप्त कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 0291 519 0000, 98 290 266 25, 93 147 28165।